इंडिया के नंबर वाड़ी स्टुडेंट कौन है अगर हम मेहनत करेंगे तो हमें मेहनत का ही फल मिलेगा और अगर आप टाइम पास करोगे तो आपको टाइम पास का फल मिलेगा दोस्तो मनलब जैसा आप दूसरों के साथ भैवार करोगे वैसा ही आउपूट आपको भी मिलेगा अगर आप दूसरों से नफरत करोगे तो आपको नफरत ही मिलेगी और अगर आप प्यार करोगे तो बदले में प्यार ही मिलेगा अगर आपने नीम का पेड़ लगाया है तो फल की च स्थाब कैसे रख सकते हैं चल ere यह बात को समझानी के लिए चुटी सी स्टोडी से नरा चाता है यänder स्टोरी को च सुनिये गाइन के बहुत स्टोरी एक बात कि एक बात है कि एक बच्चा अपनी माँ से बहुत दुखी रहता है क्योंकि माँ उसे बहुत डाटी है तो वो अपनी माँ को कहता है कि मैं तुमसे नफरत करता हूँ और माँ उसको और डाटने लगती है तो बच्चा घर से भाग जाता है और भाग कर एक पहार पर जाके चल पर जाने के बाद अपनी माँ के पार जाता है और बोलता है कि पाहर में कोई बच्चा छुपा बैटा है जो मुझसे बहुत नफरत करता है वो बहुत बुरा है माँ तो माँ उसको अच्छे से समझाती है बोलती है कि बेटा अब तुम बापस जाओ और तुम उससे काओ कि मै मैं तुमसे प्यार करता हूँ मा के कहने पर बच्चा फिर से यही चीज दोहराता है और पहार पर जाकर यह बोलता है कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ और दोस्तों क्या होता है कि फ़ल सरु आवाज भी रिटेन होके यही आती है कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ तो वो बच्चा समझ चाता है कि जैसा वो किसी के साथ वहवार करेगा वैसा ही उसके साथ भी वहवार होगा दोस्तो इस स्टोडी से मैं आपको यह समझाना चाता हूँ कि जैसे बीज आपने बोई हैं फसल भी आप वैसे ही काटेंगे दूस्तों अगर आप किसी के साथ बुरा भैवार करते हैं तो यह सोचना भी गलत है कि आपके साथ में अच्छा भैवार हो जैसे कि मैंने पहले ही कहा था कि नीम का पेड लगाओगे तो फल की इच्छा कैसे कर सकते हो इसलिए दूसरों की इ जानते हैं इससे टेली कोम या फिर स्मार्ट डेपलपर मैं बताना चाहता हूं कि यह है मेरी मोबाइल स्वाड़ फ्लैसिंग की बुक और यह आ चोकी है और यह मार्केट में बहुत जल्ली लॉंच होने वाले है दोस्तों तो इस बुक को अगर आपको पर्चास करना है तो सारी इसमें जानकरी चुत्र के साथ दियो है काफी अच्छी बुक है और काफी सस्ती है इसको आप पर्चिस कर सकते हैं कर दो सकते हैं